So hey guys, welcome back to another video of this channel. और आज हमारा रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट जो कि फिजिक्स का चैप्टर फोर्थ है उसका सिक्सटीन पार्ट है। तो इस पार्ट में कल हमने जो पढ़ा था that was rules for obtaining images which are formed by convex mirror, उसके सारे चार के चार केसेस पढ़ लिए थे और समझ में आ गया था कि हमें अब जब इमेज फॉर्मेशन करनी होगी कॉन्वेक्स मिरर में तो क्या क्या अपने ध्यान में रखना होगा। आज हमें फॉर्मेशन करनी है इमेज की बाय अ कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट अब आपको मैंने कल बता दिया था इसमें इमेज की दो ही प्रॉपर्टी रहने वाली हैं। तो आज हम इनकी फॉर्मेशन देख लेते हैं। पहले तो इसमें दो ही केस हमें पढ़ना है, एक तो जब पोल और इन्फिनिटी के बीच में कोई ऑब्जेक्ट रखा है और सेकेंडली जब इन्फिनिटी पे ऑब्जेक्ट रखा है। तो वो देख लेते हैं हम। ऑब्जेक्ट हमारा है इन्फिनिटी पे, ये हो गया हमारा कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है। अब हमने बीच में से यहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस एक बना दी, ये है हमारा पोल। पहले हम देख रहे हैं when object is placed at infinity. यहाँ आपका ऑब्जेक्ट है इन्फिनिटी पे, मतलब कोई ऐसा पर्टिकुलर डिस्टेंस नहीं है। यहाँ से इस पे दो रे पड़ रही हैं, एक इधर और एक आपकी आ रही है डायरेक्टली पोल पे इंसिडेंट हो रही है, ठीक है। ये दो पैरेलल रेज आ रही हैं, किसमें से एक ऑब्जेक्ट जो हमारा इन्फिनिटी पे रखा है उससे पॉइंट से निकलती हुई। अब यहाँ पे कहीं हमारा फोकस होगा। अब क्योंकि रिफ्लेक्ट अगर ना होती तो सीधे हमारी फोकस पे जाती, तो अगर ये फोकस पे नहीं जा रही तो अब यहाँ पे कॉन्वेक्स में रखने की वजह से ये रिफ्लेक्ट हो जाएगी किसी इस डायरेक्शन में, ठीक है। वाइल ये जो आपकी सेकेंड रे है ये रिफ्लेक्ट हो जाएगी किसी इस डायरेक्शन में। अब इन दोनों को हमें पीछे एक्सटेंड करना है अगर रिफ्लेक्ट ना होती तो। यहाँ पे कहीं जाके मिलेंगे और ये जो पॉइंट होगा यही आपकी इमेज बनेगी, that is at focus. ये आप मान लो कोई ए बी है आपका, वहाँ से इसमें से रेज निकल के आ रही हैं, रिफ्लेक्ट होने के बाद कॉन्वेक्स मिरर से ये पीछे बिहाइंड द मिरर एक इमेज बनाएँगी जो कि वर्चुअल होगी, इरेक्ट होगी और साथ साथ डिमिनिश्ड होगी, यानी एक छोटे साइज की इमेज आपकी बनेगी, ठीक है। ये तब होता है formation of image by concave mirror when object is placed at infinity, यानी कि एक बहुत लार्ज डिस्टेंस पे जो हमें नहीं पता, ठीक है। सेकेंडली अब हम पढ़ते हैं कि जब ऑब्जेक्ट हमारा कहीं भी रखा है between the pole and infinity. सबसे पहले आपका ये एक कॉन्वेक्स मिरर हो गया, ये आपके प्रिंसिपल एक्सिस, पोल, ये आपका कोई ऑब्जेक्ट रखा है, ये यहाँ इन्फिनिटी और ये पोल के बीच में कहीं भी रख सकते हैं। कॉन्वेक्स मिरर पे गया, इंसिडेंट होके रिफ्लेक्ट हो गया। रिफ्लेक्ट होने के बाद आप एक रे यहाँ से निकलेगी, डायरेक्टली आपकी जाएगी इसके सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। और मैं लाइन थोड़ी एक्सटेंड कर दूँ, ठीक है। यहाँ कहीं हो गया इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर और यहाँ कहीं इसका फोकस। दूसरी रे यहाँ से जाएगी और रिफ्लेक्ट हो जाएगी। ये तब होता है ये वाला केस जब आपके, ये थोड़े और अच्छे से बनाना है, ये जा रही है आपकी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, और जब सेंटर ऑफ कर्वेचर पे जा रही होती है तो इट रिट्रेसेस इट्स पाथ, ठीक है। तो यहाँ और थोड़ा बल्कि डॉटेड बन जाएगा, डॉटेड लाइन हमने यहाँ पे बना दी। अब जो हमारी पहली रे है यानी ये वाली रे, इसे हमें पीछे एक्सटेंड करवाना है। इसे हमने एक्सटेंड करवाया, यहाँ पे ये दोनों रे मिल रही हैं आपस में, इसे प्रिंसिपल एक्सिस से ज्वाइन करेंगे और ये जो पॉइंट निकल के आया है that is आपका जहाँ पे इमेज बनेगी, ठीक है। ये होता है आपके इमेज फॉर्मेशन जब आपका कोई ऑब्जेक्ट रखा है बिटवीन पोल एंड इन्फिनिटी, ठीक है, इतना क्लियर है। नेक्स्ट अब हमें पढ़ना है कि uses of concave convex mirror, कहाँ कहाँ हमें कॉन्वेक्स मिरर के यूजेस पढ़ने को मिलते हैं। फर्स्ट रियर व्यू मिरर सबसे इंपॉर्टेंट यूज़ है इनका। रियर व्यू मिरर जो आपके व्हीकल में लगे हुए होते हैं, आपके एक्टिवा पे, आपके कार पे, ट्रक में, इन सब के जो रियर व्यू मिरर होते हैं व्हीकल के, जिससे आप पीछे का ट्रैफिक देख सको कि कोई आ तो नहीं रहा, उस वजह से ये होते हैं हमारे कॉन्वेक्स मिरर। और इसका रीज़न क्या है? रीज़न है कि अब जो इमेज बनेगी, अब अगर कोई आपका नॉर्मल मिरर होता तो वो पूरी इमेज बताता तो उसमें आपकी एक ही गाड़ी दिख पाती, लेकिन इसमें डिमिनिश्ड इमेज बनती है। दूसरी इरेक्ट बनती है, यानी कि स्ट्रेट इमेज होगी तो आपको और अच्छे डिसीजन लेने में फ़ायदा होगा। सेकेंड is कि जो कॉन्वेक्स मिरर होते हैं जो बड़े बड़े, they are use as shop security mirrors, ठीक है। जो बड़े बड़े मिरर्स होते हैं जिससे एक वाइड एंगल उन्हें व्यू मिल जाए कॉन्वेक्स मिरर के लगे होने से, तो कॉन्वेक्स मिरर हमारे यहाँ पे भी यूज़ होते हैं, जिससे कि शॉप ओनर देख पाए कि कोई चोरी तो नहीं कर रहा है या कुछ किसी को किसी सामान की ज़रूरत तो नहीं है, क्योंकि एक उनकी प्रॉपर्टी है कि एक तो वही डिमिनिश इमेज होती है, तो यानी पूरी दुकान का आपको इजीली उसमें इमेज फॉर्मेशन होके दिख जाता है, ठीक है। तो दो मेन इसके यूज़ यही थे। अब आपको पता कैसे चले कि कॉनकेव मिरर क्या कि कोई मिरर है तो वो कॉन्केव है, प्लेन है या कॉन्वेक्स है। अब अगर कॉन्केव है आप डिमिनिश कैसे करोगे? जो प्लेन मिरर होगा वो तो सेम साइज की इमेज बनाएगा, सेम साइज की इमेज। जो आपका कॉन्केव मिरर होगा ये थोड़ी बढ़ा के देगा आपको साइज, मैग्नीफाइड इमेज बनेगी। वहीं जो आपका कॉन्वेक्स मिरर होगा it will give you a diminished view, diminished image बनेगी। ठीक है, ये तीन आपके डिफरेंस होते हैं व्हेन वी आर कंसिडरिंग कि आपका कि कैसे पता करोगी कि कोई मिरर आपका कॉन्केव मिरर है, प्लेन मिरर है या फिर कॉन्वेक्स मिरर है। ठीक है, मतलब डायरेक्टली आप उसमें देख के आराम से बता सकते हो। अब नेक्स्ट चीज एक क्वेश्चन है कि अगर कितने ही दूर आप मिरर से आपकी इमेज इरेक्ट बनती है यानी सीधी बनती है, तो आप कैसे पता करोगे कि कौन सा मिरर है, किसकी प्रॉपर्टी है? तो, तो अगर आपका प्लेन मिरर है या फिर कॉन्वेक्स मिरर है तो आपकी इमेज ऑलवेज इरेक्ट बनती है, ऑलवेज एन इरेक्ट इमेज। ठीक है, जब आपका प्लेन या फिर कॉन्वेक्स मिरर हो उसमें आपके इन्वर्टेड भी इमेज बन सकती है जब आपका कॉन्केव मिरर के बारे में आप पढ़ रहे हो। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा वो होगा रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। कल से हम नया टॉपिक शुरू करेंगे रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, जो कि हम मानेंगे फिजिक्स का चैप्टर फिफ्थ। जब ये दोनों चैप्टर खत्म हो जाएंगे तो हम कलेक्टिवली इनके न्यूमेरिकल और डेरिवेशन एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे, जिससे इस चैप्टर में और कोई कमी ना रह जाए। सो फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video. अगर आपका कोई भी सजेशन है so please comment down below, subscribe the channel and stay tuned for later updates. Thank you.